हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल में फॉर्म फिलअप करके बताएंगे एनसीएल का। जी हाँ दोस्तों, नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड में जो वैकेंसी निकली थी 2012 पदों पे, अप्रेंटिस के पदों पे दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी निकली थी, उसका पूरा फॉर्म फिलअप करके बताएंगे।
चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। आपको एनसीएल का लिंक मिल जाएगा फ्री जॉब अलर्ट पे, वहाँ पे जाके आपको थोड़ा सा स्लाइड करना, नीचे नीचे स्लाइड करोगे तो आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिख जाएगा, उस पर क्लिक करना है, क्लिक here पे क्लिक करना आपको, और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फॉर्म का फिलअप होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों ये जो पोस्ट है fitter, welder, gas electric and electrician, motor mechanic की पोस्ट है। तो आपको पहले सबसे पहले ट्रेड सेलेक्ट करना पड़ेगा, आपका कौन से ट्रेड से आप हो, ट्रेड अप्लाइड फॉर हो, ट्रेड में आवेदन कौन से ट्रेड से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिटर हो या फिर इलेक्ट्रीशियन हो। वो करने के बाद आपको क्या करना है, दो नंबर पे आपको apprentice portal registration number fill up करना पड़ेगा। वो आपको W W dot apprentices India dot O R G पे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, वो नंबर आपको वहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको करना क्या है कि आपका पहला नाम, मिडिल नाम और लास्ट नाम आपको लिखना पड़ेगा, जो भी आपका सरनेम है वो सारा आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद में लास्ट नेम लिखने के बाद में आपको क्या करना, फादर्स नेम, हस्बैंड नेम या फिर गार्जियन नेम आपको लिखना पड़ेगा। जेंडर आपका कौन सा है, मेल, फीमेल या अदर, वो लिखना पड़ेगा। रिलीजन आपका हिंदू, इस्लाम, सिख, क्रिश्चियन, अदर्स जो भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हो वो आपको छः नंबर पॉइंट में टिक करना पड़ेगा। सात नंबर पॉइंट में आपको कास्ट या कैटेगरी बतानी पड़ेगी, आपको general, OBC, SC, ST जिस कैटेगरी से भी आपको वहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको कि आप क्या आप शारीरिक रूप से दिव्यांग, मतलब कि आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है या नहीं है, वो आपको लिखना पड़ेगा वहाँ पे। फिर उसके बाद में दोस्तों नब्बे पॉइंट में आपको डेट ऑफ बर्थ बतानी पड़ेगी। दोस्तों यहाँ पे क्राइटेरिया बता रखा है कि जनरल कैटेगरी के लिए इससे पहले का डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए, ओबीसी के लिए बता रखा है, S C, S T, P W D सबके लिए यहाँ पे बता रखा है दोस्तों। तो आप सारा डिटेल में पूरा एनालिसिस करके यहाँ पे फॉर्म भरिएगा। और ये चीज़ें देखने के बाद में यहाँ पे परमानेंट एड्रेस आपको लिखना पड़ेगा, हाउस नंबर हो गया, उसके बाद में विलेज, विलेज आपका कौन सा है, सिटी आपकी कौन सी है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, स्टेट कौन सा है और पिन कोड आपका कौन सा है। ये सारा आपको फिलअप करने के बाद में नीचे आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस बता रखा है। अगर आपका correspondence address same permanent address की तरह ही है तो आप उस पर टिक कर दीजिएगा, नहीं तो आपको दोबारा से पूरा नीचे एड्रेस फिलअप करना पड़ेगा। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस दूसरी जगह पर रहते हैं तो आप फिलअप कर सकते हैं वहाँ पे। टेक्निकल क्वालिफिकेशंस, इसमें आपको आईटीआई ऑलरेडी सेलेक्ट है, नेम लिखना है इंस्टीट्यूट का, जिस इंस्टीट्यूट से आपने यहाँ पे आईटीआई करी थी उसका नाम लिखना है, एड्रेस लिखना उस पड़ेगा उसका आपको कि उसका जो एड्रेस है वो लिखना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट स्टेट कौन से वहाँ से ये उन्होंने कौन से ज़िले से आपने करी है और वो स्टेट लिखना पड़ेगा, कौन से ट्रेड से आपने पास करा है वो भी लिखना पड़ेगा, और कोर्स की स्टार्टिंग डेट कब थी और एंडिंग डेट कब थी वो भी आपको वहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा।
इसके बाद में दोस्तों आपने कब यहाँ पे पास करी थी, कौन से ईयर में पासिंग करी थी वो लिखनी पड़ेगी। और कुल अंक सभी विषयों को मिलाकर कितने अंक आपके आए वो बताने पड़ेंगे, कितने परसेंटेज आपके आए वो भी सारे आपको मेंशन करना पड़ेगा। मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपको मेंशन करने पड़ेंगे, यहाँ पे कंपलसरी है। रेड जो स्टार बना होता है दोस्तों वो सारी चीज़ें कंपलसरी है। उसके बाद में आपको बैंक का नाम बताना है, बैंक का पता बताना है, bank account number, IFSC code, PAN number और आधार नंबर आपको देने पड़ेंगे फॉर्म में। जी हाँ दोस्तों, ये सारी चीज़ें फिलअप करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी कुछ डॉक्यूमेंट्स, आपको रंगीन फोटोकॉपी, आपका सिग्नेचर, पेरेंट्स के सिग्नेचर, आपको कास्ट सर्टिफिकेट, आपका आईटीआई सर्टिफिकेट और आपकी एट्थ या टेंथ की मार्कशीट, आईटीआई की मार्कशीट, आपको पैन कार्ड अपलोड करना पड़ेगा, आधार कार्ड अपलोड करना पड़ेगा आपको। इसके साथ साथ दोस्तों आपको जो फाइनल डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा वो है आपका जाति सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, जाति प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें कास्ट सर्टिफिकेट दोस्तों आप ढंग से भरिएगा, कास्ट आपकी जो कास्ट हो आप उससे रिलेटेड ही भरिएगा, अगर अदरवाइज़ आपने गलती कर दी कास्ट सर्टिफिकेट में तो आपका यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। ये सारी चीज़ें फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करना है। इसके बाद में I am not a robot पे क्लिक करके आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद में दोस्तों फाइनल स्टेज आपकी यहाँ पे फीस सबमिट से रिलेटेड आ जाएगी, वो आप वहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों ये अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।